हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का GS Vision Academy पर। तो चलिए आज देखेंगे cg lab technician exam को लेकर के आज हम Home Science का, देखिए Home Science का हम जो है मॉडल पेपर कहें या फिर ओल्ड क्वेश्चन पेपर कहें, ये व्यापम द्वारा पूछा गया क्वेश्चन पेपर है और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो चलिए पार्ट वन हम जारी कर चुके हैं। पार्ट वन आपने नहीं देखा है तो मैं प्लेलिस्ट बना दिया हूँ प्रयोगशाला भर्ती परीक्षा 2024 करके, उसमें जा करके आप देख सकते हैं, सारे वीडियो मिल जाएंगे आपको। ये पार्ट टू है, पार्ट वन जारी हो चुका है Home Science का, ये पार्ट टू है। तो चलिए जल्द शुरू करते हैं। और शुरू करने से पहले चैनल में अगर पहली बार जुड़े होंगे तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन में आप जरूर प्रेस कर लेंगे, ताकि जब भी मैं वीडियो डालूँ उसको सबसे पहले आपका नोटिफिकेशन आप तक पहुँचता रहे। चलिए निम्न का मिलान करें। अब देखिए इक्यावन नंबर क्वेश्चन बहुत मज़ेदार क्वेश्चन है, सब कूट में पूछा गया क्वेश्चन है, इसलिए सारे क्वेश्चन करेंगे आप। यहाँ देखिए पायस का स्थायित्व, तो ये पायस का स्थायित्व जो है इमल्सीफायर फर्स्ट का थ्री होगा। उसके बाद जो है पानी में शक्कर, ये हो जाएगा आपका टू सॉल्यूशन, तो बी का फोर हो जाएगा। उसके बाद सी लकड़ी का भूसा, ये हो जाएगा सस्पेंशन टू। फिर उसके बाद डी हो जाएगा सॉल का स्थायित्व विद्युत चार्ज, ये जो है डी का वन हो जाएगा। फिर हो जाएगा आपका जिलेटन ई है, तो ये जो है लास्ट में आपका हाइड्रोफोलिक कोलाइड। तो इस तरह से एक बार फिर से मिला लेंगे। फर्स्ट का ए का थ्री आएगा, बी का फोर, सी का टू, डी का वन और ई का फाइव। तो इस तरह से ए जो है यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा फिफ्टी वन का। अब चलिए फिफ्टी टू नंबर का क्वेश्चन देखते हैं। फिफ्टी टू में निम्न का मिलान करें, ये भी दिया हुआ है। तो यहाँ देखिए सिनरेसिस, देखिए सिनरेसिस ए, ये हो जाएगा आपका जेल से तरल की हानि, जेल से तरल की हानि, तो ए का फोर हो जाएगा। फिर है सरफेक्टेंट, देखिए सरफेक्टेंट क्या होगा, पदार्थ जो सतही दाब को कम करते हैं, तो बी का वन हो जाएगा। सी जो है हाइड्रोफिलिक, तो ये हाइड्रोफिलिक क्या होगा, पानी के लिए आकर्षण, सी का हो जाएगा फाइव। डी का देखते हैं क्रिस्टलाइड, तो ये जो है हो जाएगा आपका टू सॉल्यूशन, ट्रू सॉल्यूशन, तो डी का टू और ई का हो जाएगा कोलाइड, तो ये हो जाएगा डिस डिस्पर्सन, तो ये हो जाएगा थ्री। तो इस तरह से आप देख सकते हैं ये जो फिफ्टी टू का है, एक बार पुनः मिलान कर लेंगे आप लोग। ए का फोर, बी का वन, सी का सी का फाइव, डी का टू और ई का थ्री। तो ये आप देख पा रहे होंगे। इसके बाद चलिए आगे चलते हैं फिफ्टी थ्री नंबर का क्वेश्चन। तो फिफ्टी थ्री नंबर क्वेश्चन में देखते हैं पकाने की विधियों का उनके पात्रों के साथ मिलान कीजिए। अब देखिए फिफ्टी थ्री नंबर में तो यहाँ देखते हैं क्या है माइक्रोवेव, क्या है माइक्रोवेव, ये क्या हो जाएगा, ये कांच के पात्र ए का फोर। फिर जो है अगला देखते हैं पारंपरिक ओवन बी, तो बी का वन हो जाएगा एल्यूमिनियम पात्र। फिर स्टर फ्राइंग, ये हो जाएगा आपका एल्यूमिनियम कढ़ाई, सी का टू, और डी का इंडक्शन, ये हो जाएगा आपका चपटे तले वाले फेरोमैग्नेटिक पात्र, तो डी का हो जाएगा थ्री। तो एक बार फिर से मिलान कर लेंगे, ए का फोर, बी का वन, सी का टू, डी का थ्री, तो ए यहाँ पे फिफ्टी थ्री का करेक्ट आंसर होगा। फिफ्टी फोर नंबर क्वेश्चन देखते हैं। चलिए सभी कूट में पूछा गया है तो इसलिए बहुत मज़ेदार है, क्योंकि अभी जो व्यापम द्वारा lab technician exam हुआ था न्यायिक वाला, तो उसमें जो है इसी तरह से क्वेश्चन पूछा गया था, इसलिए ये प्रैक्टिस आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। कितने क्वेश्चन बन रहे हैं वो भी चेक करें अपने से आप। अभिकथन ए है, माइक्रोवेव में प्रयुक्त पकाने के पात्र अक्सर भोज्य पदार्थ से अधिक गर्म होते हैं। यह अभिकथन है, कारण दिया गया है ऐसा इसलिए होता है क्योंकि तरंगे पकाने के पात्रों से होती हुई भोजन तक पहुंचती है, जिससे पात्र भोजन की तुलना में अधिक गर्म हो जाते हैं। तो देखिए 54 नंबर का क्वेश्चन में ये क्या कहा गया है, यहाँ देखिए ए सत्य है, असत्य है, ए और आर दोनों असत्य है, बिल्कुल सही, तो ए और आर दोनों असत्य है, बी करेक्ट आंसर होगा। 55 नंबर का देखते हैं, ये भी अभिकथन वाला है, तो अभिकथन है बेकिंग में ताप का स्थानांतरण विकिरण के द्वारा होता है, ध्यान से पढ़िएगा। फिर कारण दिया है, बेकिंग में ओवन की गर्म हवा से ताप का स्थानांतरण विकिरण के माध्यम से होता है, साथ ही साथ साथ ही साथ संचालन व संवहन के द्वारा भी ताप का स्थानांतरण होता है। तो देखिए ये क्या होगा, ए जो है असत्य है, अभिकथन असत्य है, लेकिन जो कारण है ये सत्य है, तो ए यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा 55 का। 56 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। चलिए अभिकथन, ये भी अभिकथन से संबंधित है। अभिकथन है वसा के माध्यम से पाक की सफलता उनके सही चयन पर निर्भर करती है। कारण है वसा के उपयुक्त चयन के अलावा वसा की मात्रा तथा पाक की क्रिया का तापक्रम भी उतने ही महत्वपूर्ण होते हैं तथा उन पर भी सफलता निर्भर करती है। तो देखिए 56 में ए असत्य है, ए जो कहा गया है अभिकथन ये असत्य है, लेकिन कारण क्या है, सत्य है, तो डी यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा, ए असत्य है और आर सत्य है। चलिए 57 नंबर क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित का मिलान करें, और इसी पैटर्न पे पूछा जा रहा है। आप हॉस्टल वार्डन भी देखे होंगे, व्यापम लगातार इसी पैटर्न पे क्वेश्चन कर रहे हैं, इसलिए हमसे जो गलतियां होना है वो नहीं होगा, क्योंकि हम प्रैक्टिस कर रहे हैं और यह व्यापम से पूछा गया क्वेश्चन पेपर। एक चीज़ और बोल दूं कि व्यापम चाहे किसी विभाग में क्वेश्चन पूछे रहे, ये Home Science का पेपर है इसलिए इंपॉर्टेंट है, चाहे वो सेट में रहे चाहे कोई भी एग्जाम में पूछा रहे, तो हमें देखना है, ये नहीं देखना है कि lab technician में ही पूछा गया था, ऐसी बातें नहीं, जिसमें भी पूछे वो सारे हमें सॉल्व करना है। तो चलिए 57 का देखते हैं, टी ए टी। अब देखिए टी ए टी प्रक्षेपण विधि है, तो ए का थ्री ये ध्यान रखिएगा, बी का है सहयोगात्मक एवं सहायक व्यवहार, तो ये क्या हो जाएगा, प्रसामाजिक व्यवहार, बी का फोर हो जाएगा। सी का है बी सी जी, तो जन्म के तुरंत बाद ये जो है बी सी जी का टीका लगता है, तो सी का वन, और विकास जो है ये हो जाएगा गुणात्मक होता है, तो डी का टू। एक बार फिर से मिलाएंगे, ए का थ्री, बी का फोर, सी का वन, डी का टू, तो ए जो है फिफ्टी सेवन का करेक्ट आंसर है। चलिए अगला देखते हैं, निम्नलिखित का मिलान करें।
एक तरफ कार्यक्रम है और दूसरे तरफ वर्ष है 58 का। अब चलिए देखते हैं परिवार नियोजन कब हुआ, उन्नीस सौ इक्यावन में। उसके बाद पल्स पोलियो कब हुआ, तो ये उन्नीस सौ पंचानवे में, याद रखते चलेंगे। पोलियो विहीन ये कब हुआ, तो दो हज़ार में। अगला है राष्ट्रीय पोलियो, तो ये हुआ आपका उन्नीस सौ संतानवे में। इस तरह से आप मिलान कर लेंगे, ए का टू, बी का वन, सी का थ्री और डी का फोर, तो बी यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा फिफ्टी एट का। फिफ्टी नाइन नंबर क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित का निम्नलिखित का मिलान कीजिए, ये भी है सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से। यहाँ देखिए चलिए हावर्ड फिफ्टी नाइन नंबर का क्वेश्चन, हावर्ड ये क्या है, ये मल्टीपल इंटेलिजेंस थ्योरी है हावर्ड, ये दिए इन्होंने। और हैविंगस देखिए हैविंगहस ये जो है बी का क्या हो जाएगा आपका, ये विकासात्मक कार्य से संबंधित है। फ्रायड जो है इलेक्ट्रो कॉम्प्लेक्स से संबंधित हैं। और पावलोव ये जो है आपका ये हो जाएगा स्टिमुलस रिस्पॉन्स थ्योरी। तो ये जो है इस तरह से मिला लीजिए, ए का थ्री, बी का वन, सी का टू और डी का फोर, बी यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा फिफ्टी नाइन का। अब चलिए सिक्सटी नंबर का क्वेश्चन देखते हैं। सिक्सटी नंबर क्वेश्चन है अवस्था और आयु। तो देखिए अवस्था और आयु से मिलान करना है। तो यहाँ देखिए क्या है, शैशवावस्था क्या है, तो शैशवावस्था जो होता है ये शून्य से छः वर्ष के बीच है। कितना है, शून्य से छः वर्ष शैशवावस्था। उसके बाद जो है देखिए बाल्यावस्था क्या होता है, छः से बारह वर्ष के बीच होता है। किशोरावस्था क्या होता है, ये बारह से अट्ठारह वर्ष को माना जाता है। और विकास की चरम अवस्था इक्कीस वर्ष है। तो इस तरह से ए का टू, बी का वन, सी का थ्री, डी का फोर, फिर करेक्ट करेक्ट कर लेंगे तो सिक्सटी का सी जो है करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित का मिलान करें सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से। तो देखिए सिक्सटी वन नंबर का क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे। देखिए अंकुरन ये क्या है, विज्ञान का अनुभव, ए का फाइव होगा, ए का फाइव सिक्सटी वन का, ए का जो है फाइव। उसके बाद देखते हैं इक्विलिब्रियम, तो देखिए इक्विलिब्रियम ये जो है बी, बी का हो जाएगा आपका यहाँ पे, आ, बी का हो जाएगा देखिए ये फोर हो जाएगा, पियाजे क्या हो जाएगा बी का फोर पियाजे। उसके बाद चलिए देखते हैं आगे, sudden infant death syndrome C, तो ये जो है सी का क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा spilling on stomach and soft surface, C का वन। और डी जो है लास्ट, ये जो है किंडरगार्टन, ये फ्रॉबेल का, तो डी का हो जाएगा सिक्स। एक बार मिला लीजिए, ए का फाइव, बी का फोर, सी का वन, डी का सिक्स, तो इस तरह से बी जो है करेक्ट आंसर होगा सिक्सटी वन का। सिक्सटी टू नंबर क्वेश्चन देखते हैं। चलिए ये सभी में मिलान करने वाला दिया है इसलिए बहुत अच्छा है। सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमेलित कीजिए। सक्रिय सीखना, तो देखिए सक्रिय सीखना क्या है, ये प्रत्यक्ष अनुभव है, ए का फोर होगा, ध्यान रखेंगे ए का फोर प्रत्यक्ष अनुभव। फिर उसके बाद अत्यधिक संवेगात्मक, तो ये हो जाएगा किशोरा अवस्था, बी का टू। फिर उसके बाद जो है इंडिपस कॉम्प्लेक्स, ये सी, तो सी का हो जाएगा फ्रायड, सी का वन। और उसके बाद पोस्ट ऑफिस भ्रमण डी, तो डी का हो जाएगा आपका क्या होगा ये फील्ड ट्रिप, तो डी का हो जाएगा छठवां। चलिए एक बार मिला लीजिए, ए का फोर, बी का टू, सी का वन, डी का सिक्स, तो इस तरह से बी यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा सिक्सटी टू का। सिक्सटी थ्री नंबर क्वेश्चन देखते हैं। चलिए अभी कथन वाला है। अभी कथन ए है, मानव स्वभाव आवश्यक रूप से अच्छा है और शिक्षा उन अच्छाइयों को उद्घृत करने की अनुमति देती है। कारण है शिक्षा मनुष्य की अच्छाई को उद्घृत करने की योग्यता प्रदान करने के लिए तैयार करती है। तो देखिए ए और आर बिल्कुल दोनों सही है, तो ए और आर दोनों सही है, बी यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा सिक्सटी थ्री का। चलिए सिक्सटी फोर नंबर क्वेश्चन देखते हैं, ये भी अभी कथन वाला है। तो देखिए जहाँ गरीबी का कष्ट होता है वहाँ आरोग्य, आरोग्य जो है प्राप्त नहीं हो सकता। देखिए सही है, कारण दिया गया है गरीबी और कष्ट का परिणाम कुपोषण, संक्रमण, निम्न स्तर आवास और दूषित पानी है। तो ए और आर दोनों सही है, बी यहाँ पे सिक्सटी फोर का बी जो है करेक्ट आंसर है। सिक्सटी फाइव नंबर क्वेश्चन देखते हैं, लेवलिंग अभिकारक जो फाइबर डाई अपटेक को धीमा करता है को क्या कहा जाता है? तो देखिए सिक्सटी फाइव का इसे मंदक कहा जाता है, ए करेक्ट आंसर होगा। सिक्सटी सिक्स नंबर का क्वेश्चन देखते हैं। चलिए फिगर्ड, फिगर्ड मसलिन जो पारंपरिक रूप से बांग्लादेश में बनता है उसे विश्व का सुंदरतम टेक्सटाइल माना जाता है, क्या कहलाता है? तो देखिए ये क्या कहलाता है, जामावार, बालूचारी, पैठानी, जामदानी, तो जामदानी कहा जाता है। सिक्सटी सिक्स का डी जो है करेक्ट आंसर है। इस तरह से भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, तो इस तरह से आप पढ़े रहें। अगला क्वेश्चन है, वस्त्र और कपड़ों के लिए केयर लेबलिंग का मैंडेटरी मानक किस पर लागू होता है? सिक्सटी सेवन नंबर, तो देखिए किस पर लागू होता है, यहाँ चलिए देखते हैं। ये जो है फर्निशिंग, ये इस पर लागू होता है, चमड़ा पर भी लागू होता है, आपका सजावटी उत्पाद पर लागू नहीं होता, घरेलू कपड़े पर लागू होता है और वस्त्र पर लागू होता है। तो ए बी डी ई सही है, तो बी यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा सिक्सटी सेवन का। सिक्सटी एट नंबर क्वेश्चन देखते हैं, उनमें कौन सी विशिष्ट फिनिश प्रक्रिया की जाती है? तो देखिए यहाँ पे कौन सी प्रक्रिया की जाती है, तो कार्बोनाइजिंग में है, बिल्कुल ए आ जाएगा। फिर फेविंग के सॉरी क्रेबिंग में भी आ जाएगा, हीट सेटिंग को छोड़ करके ये जो है डिकेटिंग भी होगा। तो ए बी और डी सही है, सी यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा सिक्सटी एट का। सिक्सटी नाइन नंबर का क्वेश्चन देखते हैं। चलिए, विपणन उपयोगिता जो उत्पाद की क्षमताएं होती हैं का उपयोग ग्राहक की आवश्यकता की संतुष्टि के लिए किया जाता है, वे हैं। तो देखिए वे क्या हैं, तो यहाँ देखते हैं फार्म उपयोगिता ये हो जाएगा, ये सही है, ये आएगा। फिर उसके बाद देखिए सिक्सटी नाइन नंबर देख रहे हैं, उसके बाद विनिमय उपयोगिता ये नहीं होगा, फिर उसके बाद समय उपयोगिता ये भी आएगा, फिर ये पोजीशन उपयोगिता ये नहीं है, ऊर्जा उपयोगिता आएगा। तो ए सी और ई सही है, तो डी यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा 69 का। चलिए 70 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। 40 के अंतिम वर्षों में भारत में कपड़ा उद्योग निम्न प्रकार के शॉल का उत्पादन करता था। तो देखिए किस प्रकार के साल शॉल का उत्पादन करता था, ये दोशाल ए वाला आएगा, सोजनी नहीं होगा। फिर उसके बाद जो है जाल कटोजी ये नहीं होगा। फिर उसके बाद क्या होगा, दोरुखा आ जाएगा, फिर आ जाएगा काशब। तो ए डी और ई सही है, तो ए यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा 70 का। 71 नंबर का क्वेश्चन देखते हैं। पंजाब का पारंपरिक क्राफ्ट फुलकारी है, भिन्न भिन्न प्रकार के फुलकारियाँ हैं। तो देखिए भिन्न भिन्न प्रकार के फुलकारियाँ क्या क्या हैं, तो यहाँ देखिए चोप है, चोप आएगा 71 का, उसके बाद सालू भी होगा, और उसका सुजानी और ये सुजानी नहीं होगा, सुवर आएगा और अरी नहीं होगा। तो ए बी और डी सही है, सी यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा 71 का। 72 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। चलिए ये सुमेलित वाला पूछा है, तो देखिए ये पारिवारिक जीवन चक्र की अवस्थाओं का सूची फर्स्ट में है और सूची सेकंड से मिलान करना है। प्रारंभिक परिवार, देखिए 72 नंबर क्वेश्चन, तो प्रारंभिक परिवार क्या है? प्रारंभिक परिवार ये विवाह है, एक का टू से समय विस्तृत होता परिवार, ये जो है बच्चे के जन्म लालन पालन समायोजन इससे संबंधित है, बी का 3 होगा। संकुचित होता परिवार, तो ये हो जाएगा आपका बच्चों का विवाह, व्यवसाय के कारण घर छोड़ना, ये मतलब संकुचित हो रहा है यहाँ पे। तो इस तरह से ए का 2, बी का 3 और सी का 1, ए यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा 72 का। चलिए 73 नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। यहाँ देखिए सूची फर्स्ट को सूची सेकंड के साथ मिलान करना है, तो 73 नंबर में देखते हैं। यहाँ देखिए ए कार्य की इकाई, यह औसत गृहिणी द्वारा औसत परिस्थिति एक घंटे में किए जाने वाले कार्य, तो ए का 2 हो जाएगा। चलिए बी का देखते हैं। बी का है कार्यभार, तो ये हो जाएगा कार्य इकाइयों का, ये बी का 4 सही होगा। कार्य वक्र चलिए देखते हैं सी, तो सी का ये हो जाएगा 1, निर्धारित समय में निष्पादन, ये जो है कार्यवक्र निर्धारित समय में ये निष्पादन परिवर्तन ये वाला होगा। और डी जो बच गया है आपका ये हो जाएगा 3, ये आपका कौन सा बचा है, कार्य मानक घरेलू कार्यों के लिए निर्धारित निश्चित समय, ये वाला होगा। तो इस तरह से इसका आंसर होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, 74 नंबर का क्वेश्चन है। ये देखिए संप्रेषण है और दूसरे तरफ, अ, फर्स्ट सूची को सेकंड सूची से सुमेलित करना है 74 का। तो चलिए देखते हैं 74 नंबर में क्या है। संदेश भेजने वाला पहला सेंडर, संदेश भेजने वाला सेंडर क्या कहलाता है, जो संदेश दे रहा है, संदेश जो दे रहा है, तो ए का 3 होगा। दूसरा है संदेश, तो संदेश क्या होगा, संप्रेषण की विषय वस्तु, बी का 1। फिर उसके बाद सिंबल, तो ये सिंबल जो है ये क्या होगा, संदेश का शब्दों या अन्य रूपों में अनुवाद, ठीक है, सी का क्या हो जाएगा, फोर हो जाएगा। फिर डी का चैनल, चैनल का हो जाएगा ये सेकंड नंबर में, जो किसी माध्यम द्वारा, देखिए किसी माध्यम द्वारा प्रसारित करता है। अगला है प्राप्तकर्ता, कौन होता है प्राप्तकर्ता? तो प्राप्तकर्ता कौन होता है, श्रोता, पाठक या दर्शक, ये प्राप्तकर्ता होते हैं। तो ए यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। बहुत लंबा ही इसलिए थोड़ा आगे पीछे करना पड़ रहा है, चलिए क्योंकि क्वेश्चन पेपर ही ऐसा बना है। सेवेंटी फाइव नंबर क्वेश्चन देखते हैं। अभी कथन है, देखिए जीवन की जटिलताओं से मनोवैज्ञानिक थकान होता है, बिल्कुल सही है। अगला है कमजोर नियोजन, कारण बता रहा है लक्ष्यों की प्राप्ति में असफल और नापसंद कार्य हैं, तो ए और आर दोनों सही है। सेवेंटी फाइव का जो है क्या हो जाएगा, D correct answer. Seventy six number देखते हैं, ये भी अभी कथन वाला है। तो देखिए अभी कथन है अठारह उन्नीस सौ छियासी में सरकार ने उपभोक्ता संरक्षण कानून लागू किया। देखिए कौन सा क्वेश्चन है, सेवेंटी सिक्स का। तो देखिए ये सही है। कारण बताया गया है कि कीमत, गुण और मात्रा के मामले में उपभोक्ता प्राप्तकर्ता शोषित किए गए अनुभव करते हैं, तो बिल्कुल सही। तो ए और आर दोनों सही है, बी यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा सेवेंटी सिक्स का। सेवेंटी सेवन नंबर क्वेश्चन देखते हैं, अभी कथन और दूसरा है कारण। संप्रेषण महत्वपूर्ण है क्योंकि वे निर्णय प्रक्रिया, सामंजस्य, प्रतिभागिता और जनसंपर्क सुधारने में सहायक है। कारण दिया गया है कि दो या अधिक व्यक्तियों के मध्य तथ्यों, अभिमतों या विचारों का आदान प्रदान संप्रेषण है। तो देखिए सेवेंटी सेवन का ए और आर दोनों क्या है, सही है, सी यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। चलिए सेवेंटी एट नंबर क्वेश्चन देखते हैं, अभिकथन ए और अभिकथन बी। अभिकथन में क्या दिया गया है और फिर कारण है आर. अभिकथन ए है आयोजन भविष्य में होने वाले कार्य का पूरे नियोजन है, इसके अंतर्गत उद्देश्य क्रियाओं और विकल्पों का चुनाव करना होता है। कारण बताया गया है, ये तो सही है अभिकथन। कारण है आयोजन ऐसी मानसिक प्रक्रिया है जिसमें कल्पनाशीलता, दूरदर्शिता तथा सही निर्णय किया जाता है। तो बिल्कुल दोनों सही है, ए और आर दोनों सही है। ए यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा सेवेंटी एट का। सेवेंटी नाइन नंबर क्वेश्चन देखते हैं, चलिए ये भी अभिकथन है। तो सेवेंटी नाइन का देखिए, एक सुनियंत्रित तंत्र से सुधारात्मक कार्रवाई सुझाव मिलना चाहिए, सही है। कारण है नियंत्रण निरंतर, गतिशील, फॉरवर्ड लुकिंग और कार्रवाई आधारित जो निष्पादन मापता है और मापक तय करता है, बिल्कुल दोनों सही है। तो देखिए दोनों सही वाला ऑप्शन बी में है, तो सेवेंटी नाइन का बी जो है करेक्ट आंसर होगा। एटी नंबर का क्वेश्चन देखते हैं, किसी शिक्षण संस्थान के मानवीय संसाधन होते हैं। अब चलिए ये भी कूट में है, देखिए मजे की बात है कि शैक्षणिक एवं गैर शैक्षणिक कर्मचारी होते हैं, बिल्कुल सही, सेलेक्ट करते जाइए। शिक्षार्थी भी होते हैं और शोधार्थी भी होते हैं, ये भी सही है। पालक एवं अन्य समुदाय के सदस्य होते हैं, ये भी सही है। विभागीय अधिकारी एवं शासी निकाय भी होते हैं, तो ए बी सी और डी ये सभी होते हैं, तो डी यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। चलिए अगला क्वेश्चन है आपका इक्यासी नंबर का, किसी भी औपचारिक, देखिए क्या कहा गया है, किसी भी औपचारिक शिक्षण प्रणाली में शिक्षा की गुणवत्ता का मापन किया जा सकता है। तो देखिए किसमें किया जा सकता है, देखिए अधोसंरचना से नहीं, छात्रों की उपलब्धियों से नहीं, सॉरी हाँ हाँ ये एक बार क्वेश्चन पढ़ते हैं। किसी भी औपचारिक शिक्षण प्रणाली में शिक्षा की गुणवत्ता का मापन, शिक्षा की गुणवत्ता का मापन अधोसंरचना से किया जा सकता है, बिल्कुल सही है, ये ध्यान रखिएगा। छात्रों की उपलब्धियों से भी किया जाता है क्योंकि गुणवत्ता की बात की जा रही है। शिक्षक, प्राचार्य एवं अन्य मानव संसाधन की उपलब्धता, बिल्कुल ये भी आएगा, तो ये सभी आएंगे। तो उपरोक्त सभी दिया है ऑप्शन में, तो डी यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। अब देखिए डी उपरोक्त सभी दिया है लेकिन नीचे में कूट दिया है, देखिए किस तरह से क्वेश्चन दिया जाता है। तो डी, केवल डी का है तो केवल डी ये वाला ऑप्शन आपका सही होगा, 81 का डी। थोड़ा अच्छे से पढ़ करके आपको आंसर लेना है, कंफ्यूज करने के लिए इस तरह से दिया जाता है। प्रबंध का सार है, अब देखिए 82 नंबर का क्वेश्चन, तो प्रबंध का सार क्या है यहाँ चलिए देखते हैं। लक्ष्य निर्धारण ये नहीं होगा, निर्णय करना नहीं, संसाधनों को जुटाना बिल्कुल। तो देखिए सॉरी यहाँ क्या दिया है, प्रबंध का सार पूछ रहा है, 82 नंबर क्वेश्चन। देखिए एटी, 82 नंबर का क्वेश्चन, तो यहाँ देखिए ये दोनों नहीं होगा लेकिन संसाधनों को जुटा, जुटाना ये सही होगा, तो डी यहाँ पे करेक्ट है। देखिए प्रबंध का सार ये क्वेश्चन में तो दिया है बी सी डी, लेकिन कूट नीचे में दिया है, ध्यान रखिएगा, इसको लेकर के आंसर नहीं लेना है। ये कूट में देखिए ए और बी, ए और डी, ये तो समझ रहे होंगे, तो केवल सी जो है सही आंसर होगा 82 का डी। 83 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। चलिए, एक अच्छे संप्रेषक को अच्छा होना चाहिए, क्योंकि देखिए सुनने में बिल्कुल संप्रेषक को जो सुनेगा तभी संप्रेषण करेगा, कोई चीज़ कम्युनिकेट करेगा। दूसरा है वक्तव्य से, वक्तव्य में हास्य रस के प्रयोग से बिल्कुल, उचित भाषा के प्रयोग में बिल्कुल ये भी सही, तो उपरोक्त सभी आएगा। 83 का डी, इस टाइप का जो क्वेश्चन रहता है उसका लगभग उपरोक्त सभी आंसर आता है। अगला क्वेश्चन है जनसंपर्क को कला एवं विज्ञान के रूप में परिभाषित किया जाता है। देखिए 84 नंबर का, तो ये किसका, व्यक्ति के राजनीतिक अभिमत को जनता पहुंचाता है, नहीं। जनता के विभिन्न क्षेत्रों के बीच बेहतर स्थापना, ये भी नहीं। जनता के अनुकूलन संबंधों की स्वास्थ्य करना, उन्हें बढ़ावा देना, स्थापना करना और बढ़ावा देना। सी जो है करेक्ट आंसर होगा 84 का। 85 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। चलिए, अभिकथन है और कारण है। अभिकथन है विकासशील संचार का अर्थ होता है भविष्य में विकास के लिए संचार का उपयोग। 85 नंबर देखिए, कारण है एक सूचना, यह एक सूचना देश की देने की विकसित तकनीक है जो कि विस्तृत नेटवर्किंग व आधुनिक संचार विधियों पर आधारित है। तो देखिए 85 नंबर का क्वेश्चन एक गलत है परंतु आर जो है कारण जो है सही है, तो ए यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा 85 का। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं 86 का, निम्न को स्थापना के आधार पर क्रम में लगाएं। तो देखिए स्थापना के आधार पर पूछा है 86 में, तो क्रम में देखिए सबसे पहले केंद्रीय समाज कल्याण बोर्ड आएगा, पहला नंबरिंग करते चलिए, पहला स्थापना के आधार पर। फिर उसके बाद आएगा आपका एनसीईआरटी, ये दूसरा हो जाएगा। फिर उसके बाद हो जाएगा आपका आईसीडीएस, तीसरा हो जाएगा, फिर सीआरसी ये चौथा होगा। तो ध्यान रखिएगा ये क्या हो गया, बीडीएसी, बी यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा 86 का। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, 87 नंबर का क्वेश्चन।
देखिए नियंत्रित समूह शब्द का प्रयोग किया जाता है, तो देखिए नियंत्रित समूह शब्द का प्रयोग किया जाता है 87 का, तो ये प्रयोगात्मक शोध के लिए किया जाता है केवल, विवरणात्मक ऐतिहासिक ये नहीं होगा। तो ये केवल डी मतलब केवल ए आएगा, तो डी यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा 87 का। 88 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। देखिए मिलान करना है, चार्ट, देखिए चार्ट जो है क्या है, तो ये चार्ट जो है दृश्य सहायता है। प्रदर्शन क्या है, तो प्रदर्शन है आपका प्रत्यक्ष अनुभव, बी का 5 होगा। फिर उसके बाद सी है क्षेत्र भ्रमण, तो ये जो है कक्षा के बाहर या ये वाला सब आएगा चौथा सी का, और डी का हो जाएगा कार्यशाला कौशल विकास में प्रभावी और कक्षा में अध्यापन, ये हो जाएगा आमने सामने का संपर्क, तो ये हो जाएगा ई का 3। तो इस तरह से ए जो है 88 का करेक्ट आंसर है। चलिए अगला क्वेश्चन 89 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। यदि दो या अधिक विधियों को अध्यापन हेतु मिश्रित कर दिया जाता है तो विधि कहलाएगी। तो देखिए 89 में ये क्या कहलाएगी, मिश्रित अध्यापन विधि नहीं, उदार अध्यापन विधि कहलाएगी। तो 89 का बी जो है करेक्ट आंसर है। 90 नंबर देखते हैं, पाठ्यक्रम की प्रभावशीलता निर्धारित की जाती है 90, तो किससे, उद्देश्यों से नहीं, प्रारूप से नहीं, विधि से नहीं, मूल्यांकन से की जाती है। 90 का डी करेक्ट आंसर। 91 नंबर देखते हैं, मूल्यांकन के प्रकार हैं। देखिए मूल्यांकन के प्रकार है पूछ रहा है, तो मूल्यांकन का प्रकार क्या है, देखिए सापेक्ष मूल्यांकन, निरपेक्ष मूल्यांकन, सापेक्ष निरपेक्ष, ये बिल्कुल कोई नहीं है, तो उपरोक्त में से कोई नहीं। देखिए डी सॉरी क्या बोल रहे हैं, मूल्यांकन के प्रकार पूछ रहे हैं 91। अब देखिए 91 नंबर में कौन सा है, तो चलिए सापेक्ष मूल्यांकन, निरपेक्ष मूल्यांकन, सापेक्ष, ये तो हम यहाँ देखें, लेकिन कूट नीचे में देखना है। अब यहाँ केवल बी, केवल सी, केवल डी, केवल ए, तो सही आंसर है डी। तो ये सी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। देखिए कैसे पूछ रहा है, और उपरोक्त में से कोई नहीं, ये वाला डी को आंसर नहीं लेना है, बार बार कह रहा हूँ, दूसरा बार ये क्वेश्चन पूछा गया है, 3-4 बार रिपीट हुआ है, ये ऑप्शन तो दिया है, नीचे में टिक दिया है, तो केवल डी आएगा, सी यहाँ पे करेक्ट आंसर है 91 का। तो 91 का सी मतलब क्या है, सी मतलब ये उपरोक्त में से कोई नहीं, ये कोई भी नहीं आएंगे मूल्यांकन के क्या है प्रकार में। चलिए अगला क्वेश्चन है 92 नंबर का, प्रणाली अधिगम की परिणति सकारात्मक में भाग प्रभाग में होती है, अर्थात क्या होती है। देखिए 92 नंबर का क्वेश्चन, तो ये देखिए टू प्लस टू इक्वल चार से अधिक, ए सही है, ये बी नहीं आएगा, सी नहीं आएगा और डी नहीं आएगा, तो केवल ए सही है, सी यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। <clears throat> अगला क्वेश्चन है 93 नंबर का, निम्नलिखित कथनों में से कौन सही है। देखिए 93 नंबर का क्वेश्चन, तो ये कौन सा सही है, चलिए देखते हैं। प्रणाली एक अंतर संबंधित परस्पर निर्भरता, ये वाला सही है। ये भाग उप प्रणाली कहलाते हैं, ये भी सही है। और उसके बाद एक प्रणाली में होने वाले परिवर्तन उप प्रणालियों में परिवर्तनकारी होते हैं, ये भी सही है। और डी उप प्रणालियों भाग एक पूर्ण को बना सकता है, ये सही है। तो ए बी सी और डी सही है, सी यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा 93 का। चलिए 94 नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। प्रणाली के तत्व या घटक हैं, तो देखिए क्या क्या है, निवेश है बिल्कुल सही, उसके बाद क्रियान्वयन नहीं होगा, उत्पत्ति और उत्पाद आएगा और उसके बाद आएगा पुनर्निवेश। तो इस तरह से सी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा 94 का। अगला क्वेश्चन है 95 का अभिकथन है, भाषा एक प्रबल माध्यम है जिसके द्वारा बालक अपने पूर्वजों के विचारों, आदर्शों एवं विश्वासों से परिचित होता है। देखिए 95 में क्या कह रहा है, तो ये बिल्कुल सही है। पूर्वजों कारण दिया गया है कि पूर्वजों के विचार आदर्श भी व्यक्ति के समाजीकरण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। बिल्कुल सही, ए और आर दोनों सही हैं और आर जो है ए की सही व्याख्या करता है। तो 95 का ए जो है करेक्ट आंसर होगा। चलिए 96 देखते हैं। अभिकथन है ए की स्वालीनता, यहाँ देखिए अभिकथन ए दिया हुआ है, अभिकथन में क्या दिया है, स्वालीनता, स्वालीनता जो है स्नायु तंत्र की व्याधि है जो क्षतिग्रस्त सामाजिक अंतःक्रिया या संप्रेषण को इंगित करता है। कारण दिया है स्वालीनता मस्तिष्क के कई भागों से संबंधित होता है। 96 नंबर का क्वेश्चन, तो देखिए ए सही है किंतु आर ए की सही व्याख्या नहीं करता, ए सही है किंतु आर ए की सही व्याख्या नहीं करता, ये ये वाला ऑप्शन सही है। तो ऑप्शन के हिसाब से आपको आंसर लेना 96 का बी जो है करेक्ट आंसर है। चलिए अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित प्रौढ़ शिक्षा के कार्यक्रमों को उनके शुरुआत क्रमों के क्रमानुसार क्रमबद्ध कीजिए। देखिए 97 का, तो सबसे पहले क्या हो जाएगा, एन ए ई पी ये पहला होगा, फिर उसके बाद राष्ट्रीय शिक्षा मिशन ये दूसरा होगा, फिर उसके बाद सी तीसरा, फिर निरंतर शिक्षा, बिल्कुल क्रम में ही जमा हुआ है। तो डी 97 का डी जो है करेक्ट आंसर होगा। 98 नंबर क्वेश्चन देखते हैं, खाली स्थान कार्यक्रम औपचारिक एवं अनौपचारिक संस्थाओं द्वारा संप्रेषण के महत्व को समझ कर लिया जाता है। तो देखिए 98 का किसके लिए लिया जाता है, देखिए कूट में तो नहीं दिया आंसर, नहीं दिया है। तो चलिए एकीकृत नहीं होगा, निर्देशात्मक, प्रभावात्मक, सूचनात्मक होगा। डी करेक्ट आंसर होगा 98 का। 99 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। चलिए ओजो ओजोडॉट्स निम्न के लिए प्रयोग की जाती है, किसके लिए प्रयोग की जाती है? तो देखिए कृत्रिम एवं सेल्यूलोज तंतु नहीं, सेल्यूलोज जंतु तंतु नहीं, जूट तंतु नहीं, सेल्यूलोज एवं ऊन तंतु नहीं, रेशम एवं सेल्यूलोज तंतु के लिए की जाती है। तो 99 का डी करेक्ट आंसर। और अंतिम क्वेश्चन है Home Science दोस्तों ये, तो पूर्ववर्ती आधारी या परिसज्जाएं निम्न हैं। तो देखिए ये क्या है, ये जो है अग्नि अवरोधन नैपिंग नहीं होगा, एंटी पीलिंग ये भी नहीं है, ब्लीचिंग एवं स्काउरिंग, सी यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। तो आज हमने पूरा हंड्रेड क्वेश्चन कर लिया है और ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये जरूरी नहीं कि यही क्वेश्चन आपके एग्जाम में आए, लेकिन आप प्रैक्टिस करते हैं तो आपको पता चलता है कि इस तरह से क्वेश्चन पूछता है, उस हिसाब से आप अपने जो नोट्स बनाए हैं उससे आप अध्ययन करें। मैं स्पष्ट क्लियर बता रहा हूँ, आप इसके इस पर डिपेंडेंट ना रहें, क्योंकि ये प्रैक्टिस सेट है, आप प्रैक्टिस करते हैं इसलिए प्रैक्टिस कराया जाता है ताकि आपके एग्जाम हॉल में गलती ना हो, किस तरह से क्वेश्चन पूछा जा रहा है उस टॉपिक से हम कितना डिटेल अध्ययन कर सकते हैं, ये आप जरूर करिएगा। तो आप सभी को शुभकामनाओं के साथ जय हिंद, जय भारत।